पुराना पुल 45 से 50 साल से जरजर सिती में है जिसे लेकर गामिरों ने पुल निर्मान की मांग पिश्वासन से की लेकिन लोगों की मांग नहीं सुनी गई पिश्वी सरकार से इस पुल की श्वतिग्रस्त होने के चलते लोगों पर खत्रा मन रहाता हुआ दिखाई दे रहा है और पुल निर्मान के लिए लोगों को कई जर्पतिनी दियों ने आश्वासन दिया लेकिन आज भी सिती जर्द की तरस है अब बहुत पहले का बनो है अग्दम पाइट का भी जड़जा हो गया है और जो पूल तोटा हुआ है कभी भी टूढी सकता है वो हम यहां से आना जाना करते हैं यहां जो भी है जो आप देख रहे हैं आज पासमें जो भी है आप देख रहे हैं अद्या सकता है जो आता है सरक को जोडने वाला पुराना पुल 45-50 वर्षट से जरजर सिती में है जिसे लेकर गामिरों ने पुल निर्मान की मांग प्रिश्रासन से कई मरतबा की लेकिन आज तक उनकी सुनी नहीं गई सिती आज भी जर्कीता से सुनाओ के वक्त हेवांचू ठाको जोड़ गए जादा जानकारी के साथ हेवांचू क्या वजय बताई जाती है कि पुल निर्मान की मांग लंबे वक्त से की जा रही है लेकिन इस सिती आज भी जर्कीता से सरकार बदल गई इस सिती नहीं बदल रही है जी मैं मैं आपको देखी में बताना चाहूंगा कि ये पूरा मामला जो है पंडरिया से का वर्दा नेशनल हाइवे शड़क को जोड़ने वाले पूल की हाला पिछले 45 वर्सों से लगब बना हुआ है जो कि आज ये पिछले 10 वर्सों से जर्दर की इस्तिती में है आप तस्वीरों में देख सकते हैं इस संबन में ग्रामलों ने नए पूल निर्मार को लेकर काफी 97 प्रशार्शन को अविदन दिया भी था परन्तु इस ओर किसी ने भी धान नहीं दिया जबकि पूरों में जनप्रतिनी दी ने हामी तो भरी परन्तु नए पूल का निर् है का वंता चंद्राकर हैं और जिला पिश्वासन जिमेदार अधिकारी पी ड़ूडी विभाग के जिरे के कलेक्चर साहब क्या कर रहे हैं आना जाना तो जाहिर की बात है इसकूल से होता ही होगा जी मैं आना जाना तो लगातार लगा रहता है जबकि उस रोड पे एक बक्षाइट का खादान भी है और वहीं दो सुगर फैक्री भी है परन्तु वहां एक इसकूल भी है जहां रुजाना बच्चों का आवागमन लगा रहता है फिर भी प्रशासन उस पर ध्यान नहीं द